नौ सेकेंड न्यूज में सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रधान मंत्री बोधी के विस्पोर्टक इंटरव्यू की जिसमें उन्होंने तमाम बड़े मुद्धों पर बेबाकी से जवाब गिया एपी न्यूज से एक्स्क्लूजिव बारचीत में प्रधान मंत्री मुद्धी का बड़ा बयान बोले सब्विधान की भावदा के खिलाब कॉंग्रिस धर्म के आधार पर आरक्षण लाना चांदी एडी पर एक्षिन पीम मोदी का इस पर भायान एडी के जितने भी केस हैं उनमें तीन तीसिदी राज़्यतिक लोग हैं सबाल लाख करोड जब्त हुए बैंक एम वशीन के नोट गिंते गिंते हाफ ने लगे बुंडेश्वर में वीवी न्यूस से प्रधान मंत्री बोले लोग सबा चुनाओं में इस बार पश्चिंग बंगाल ओडिशा में क्लीन स्वीप करेगी बीज़ेपी कॉंग्रिस ने बंगाल को तबाह करके रख दिया चौथे चरण के लिए आज सियासी दिगज कहां कहां हुंकर भरेंगे साथी सियासी रण के लिए कौन-कौन से दिगज ना मांकन करेंगे 9 सेके न्यूस में तमाम खबरों पर रुप करते लोग सबाच चुनाओं के चौथे चरण के लिए आशाम थम जाएगा चुनावी शोर सभी पाठियां प्रचार में जोकेंग यपनी ताकत 10 राज्यों की 96 सीटों पर 13 माई को मतदान होगा चौथे पेज में आंधर प्रदेश की सभी 25 तिलंगाना की 17 यूपी की 13 माराष्ट की 11 सीट पर 13 माई को वोट डाले जाए चौथे चरण में मद्यप्रदेश पचिम बगाल में 8-8 बिहार की 5 जारकंड ओडिसा की 4-4 जमू कश्मीर की 1 सीट पर वोटे पियम मोदी आज दुआधार प्रचार ओडिसा में 3 जारकंड में 1 जन सभा को सबोधित करेंगे सुबह 10 बजे कंधमाल 12 बजे बोलंगीर शाम 5 बजे जारकंड के चत्रा में रैली करेंगे आज तेलंगाना में गरजेंगे ग्रे मंत्री अमिच शाह दो चुनावी सभा में शामिल होंगे सुबह 10 बजे चिविल्ला और साड़े 12 बजे कुर्णूल में प्रचार करेंगे तेलंगाना के चुनावी दावरे पर केंदरि ग्रेव मंत्री अभी चाह प्रस कॉंफ्रेंस करेंगे तो फटर 9 बजे होटेल ITC में मीडिया से मुखातिब हो पत्ना में आज सुब़ 11 बजे होटल मौरया में इंडिया गडबंधन की प्रस कॉंफ्रेंस कॉंग्रेस अध्यक् गाट पर गंगा आर्थी में शाविल होंगे राहूल गांधी आंधर प्रदेश में चुनावी प्रचार करेंगे सुबह साड़े ग्यार बजे वाई-एस राजी शेखर रेड़ी कुष्ट धांजली ताड़े बारबजे कडपपा में रैली प्रियंका गांधी आज महराष्ट तिलंगाना के चुनावी दौरे पर रहेंगे महराष्ट के नंदूर बार तिलंगाना के चिविल्ला में जरसभा है जहीराबाद में रोडशो करेंगे कॉझराथ के दादों में बूत नंबर 220 पर आज पुनर मतदान इस मतदान केंदर पर बूत कैप्चरिंग का विडियो सोशल मीडिया पर वायरस हुआ था नौ सेकंड न्यूज में अब बात करते हैं केजरिवाल से जुड़ी खबरों का जिनके जेल से बाहर आने के बाद सियासी पारा चड़ चुका है अंतरिम सबानत पर तिहार जेल छूटते ही अरविंद केजरिवाल बोले देश की जनता देगी ताना शाही का जवाब केजरिवाल को दो जून को करना है सरेंटर दिली में आज से चुना प्रचार की कमांद सम्हालेंगे अरविंद केजरिवाल अरविंद केजरिवाल बोले जब भी किसी ने इस देश पर ताना शाही की कोशिश की है लोगों ने उसे बरदाश्ट नहीं किया है आज देश ताना शाही के इसी दौर से गुज़ाता है केजरिवाल को बेल मिलने पर कॉंग्रेस ने जताई खुशी खड़के बोले चुनाव के समय गिरफतार किया गया था तरकार भविश में ऐसी अगलती नहीं करें जार्खंड के पुर्व सीम के पत्नी कलपना सोरिन ने केजरिवाल के बेल पर खुशी जाहिर की बोली जल्दी हेमन सोरिन आकर जार्खंड में पुचार करें थे पीडिपी चीप माबूबा मुफ्ती बोली मुझे खुशी है अरविन केजरिवाल को अंतरिम जमानत मिल गई आज कल देश में अंधाराच चल रहा है कॉंगर्स ने का संदीब दिक्षित बोले जिस कारण से जमानत मिली है उससे में सहमती ऐसे में तुरंट हेमन सोरिन और बाकी नेताओं को भी बेल बिलनी चाहिए बीजेपी नेता मनोश्तिवाली ने कहा अविन केजरिवाल को खुश दिनों के लिए सशर्ट छोड़ा गया है सुप्रिम पोर्ट ने उनके चैरे पर कालीप लगा कर भी जाए जननता को वो क्या मूँ बिखाएंगे असम किसीम हेमत अविस्वा सर्मा बोले कई जदार व्यक्ती ये जमानत लेगा ही नहीं कोई ये कोई जमानत नहीं आप जाओ फिर एक तारीख को वापस आओ दिली बेजेपी अध्याक्ष विरेंदर सचदेवा ने कहा अंतरिम जमानत मिलना मतलब ये नहीं वो अपराद मुक्त हो गए हैं दिली की साथों सीच बीजेपी की जीत रही है दिली आपकारी मीती को लेकर के कविता के खिलाफ एडी ने दाखिल किया आरूप पत्र शुकरवार को एडी ने दाखिल की साथमी चाश शीट हाइदराबाद में विपक्ष पर बरसे पीम मोधी बोले चार जून को जीते का देश असी ये यूचिसी के विरोधी हारेंगे वोट जिहाद की बात करने वाले हारेंगे अगर एविम डिफेक्टेड हो तो बन सकते हैं वरना इस बार ऐसा नहीं होता अमिच शाह ने आसन सोल में रोड शो किया एविपी न्यूस से बात चीटवे बोले जन्म दर पर आई ताजा रिपोस्ट चित्ता जनक है जन्न संक्या नियंद्रण खानून पर को नीचे ये बहस परशिम बंगाल को लेकर अमिच शाह का बड़ा दावा कहा इस बार परशिम बंगाल में 42 वे 30 सीट बीजेपी की हूँ किंद्री मंतरी अनुराख ठाको एबेपी न्यूस से बोले अर्विंद केजरिवाल के उपर लगे आरूप गंबीर केजरिवाल के बाहर विकलने से चुना पर कोई पर्ट ने पड़ेगा एबेपी न्यूस से ओवैसी बोले बीजेपी एक उमीदवार तीर मारने का इशारा करती है 15 सेकेंड मांगती है मोदी जी आप 15 सेकेंड नहीं बलकि 15 घंटे ले लिजे विजेपी नेता नम्रीत रणा का ओवैसी के तोप वाले बायान पर पलटवार बोली ऐसी तोप को हमने घर के बाहर सजा कर रखा है शिकान शिंदे का उद्धव ठाकरे पर बड़ा हला बोले पी-म का नाम नहीं लेते तो चुनकर नहीं आते अब औरंग जेप का नाम के नाम पर वोट बाग रहे है पुलबामा हमले पर ते लंगाना के सीम रिवत रड़ी ने सवाल उठाए कहा इंटेलिजेंस फेलियर था सर्जिकल स्ट्राइक हुआ भी या नहीं यह हमें नहीं पता बाहुवली अनन्ज सिंग के गढ़ मुकामा में बाहुवली अशोक महतोगी पत्नी अनिता देवी के सवर्थन में रोड शो बोली कौन अनन्ज सिंग हम नहीं जानते उतर मध्य मुंबई से बीजेपी उमीदवार उजवल मिकम के सामने पंदरब मुस्लिम उमीदवार कहा महाविकास अघाडी की वर्षा गायकवार दे रही है टक्र पंदर सेके न्यूज में राजनीती से जुड़ी और कबरों को जान लेते हैं आयोध्या पहुचे उपराश्पती जगदीब धनकर निस्सपरिवार राम लला के दर्शन की हनमानगडी में दर्शन की सर्यो आर्टी में शामिल हुए कहा राम लला के दर्शन से धन्य हो गए आयोध्या पोचे बिहार के राज़पाल राजेंद्र अरलोकर ने भी राम लला के दर्शन किये पूजा अर्चनाकर खुश दजर आये टेंट से अपने भव्य मंदिर में विराजित राम लला हुए ये बात कही राम मंदिर पर महाराश्ट्र कॉंग्रिस अध्यक्ष नाना पटोली के बायान पर मुख्यमंतरी द्रेविंद्र परणवीज का कॉंग्रेस पर बोले ये वो लोग हैं जिने बगबान राम के अस्तित्व पर सवाल उठाते देखा गया था देविंद्र परणवीज ने कहा कि कॉंग्रेस ने जान बूचकर राम मंदिर का मुद्धा लटकाया और जब राम मंदिर बन गया तो प्राण प्रतिष्ठा का निमन्तरन ठुकराया कॉंग्रेस कल भी राम विरोदी थी आज भी पुरुफ कॉंग्रेस नेता आचारे प्रमोथ कृष्णमनी कॉंग्रेस को लिया आड़े हाथों कहा इन्हें राज़्पती मुर्भू के राम मंदर जाने से परिशानी है तहा इनका नाम इनका राम नाम सत्य पक्का है यूपी के कानपूर में इंडिया गट बंधन की जर्द सभा में राहूल गाधी ने कहा इस बार यूपी में इंडिया गट बंधन के खाते 50 सीटे आ रहे हैं अडानी अमबानी का नाम लेकर पीयम मुदी ने पहले ही हार मान ले कानपूर जनसबा में अखिलेश आदम ने कहा ये चुनाव का चौथा चरण बीजेपी का बैंक बैलन्स खराब कर देगा सरकार बनाने पर अग्मी वीर गूजना बंद कर देंगे बोले कानपूर को बनाएंगे कामपूर कानपूर में चुनावी रैली को संबोधित करते हुए ब्यस्पी अध्यक्ष मायवती ने कहा गलत नीतियों की चलते केंद्र और कई प्रदेशों से वहारूल भी कॉंग्रेस अब बीजेपी भी कॉंग्रेस की राह पर चल रही है श्रीनगर के गांदरबल में पीडिपी अध्यक्ष माबूबा बुप्ती ने कहा इलेक्षिन कमिशन बीजेपी की तरफ नहीं देख रही सिर्फ विपक्षी दलों को ही निशाना बना रही है बिहार के बकसर से एंडिये प्रतियाशी मिथलेश्ट तरवारी युगट बंदन उमीदवार स्तुधाकर सिंग ने नामांकन किया नामांकन के बाद बीजेपी और आरजेटी प्रतियाशी के बीच तेज हुई जुबानी जब पंजाब के पट्याला में शीरोमडी अकाली दल के प्रतियाशी ट्रैक्टर से सवार होकर नामांकन के इदर पहुँचे पुर मंतरी सुर्जीत सिंग रखडा की मौझूद की में एंके शर्माने नामांकन किया गोरपुर के कलिक्टरेट में नामांकन के बाद लक्जरी कार छोड बाइक पर सवार हुए बीजेपी प्रतियाशी रवी किशन पिप्राइच विधाय दिरह मौजूर बाइक से जाने का विजियो हुआ बारल जारखंड की गोड़ा लोकसपासीर से बीजेपी प्रतियाशी मिशिकान दूबी ने पर्चा भरा बोली दोहजार उनीस में ही कह दिया था कि दोहजार चौविस में एंटिये करेगा चार सो पार का अंक्रा बिहार की राजधानी पटना में बीजेपी मैला मोचा विंग की तयारी पीम मोदी के रोट शो से पहले पटना में मोदी संग बिहार महदी उत्सव का बीजेपी मैला मोचा ने आयोजन किया मद्यप्रदेश के मुख्य मंत्री मोहन यादव ने उजयन में रोट शो किया बीजेपी प्रतियाशी के लिए जमतर प्रचार किया लोगों से वोट अपील की राज्य में चौथे चरण में 13 माई को मतदान हर्याणा में कौंग्रेस विधायकों ने की राश्पती शासन लगाने की माँ राजपाल के सचिव को यह ग्यापन सौपा तहां अलपमत ने सरकार विधायकों की फरीत परोक तरोखती के लिए राश्पती शासन ज़रूरी हर्याणा के जीन में दुशिन चोटाला की मा नैना चोटाला का विरोध काले जंडे दिका कर गाड़ी पर पत्थर बाजी बिना संबोधित किये वापस लोटी हिसार से जेजीपी पृतियाशी नैना चोटाला हर्याणा कॉंग्रेस विधायक भारत दूशिन ने कहा अल्पमत की सरकार को बरखास्त करी राज़पाल सीम नायप सैनी को बहुमत साबित करने के लिए कहीं कहा सरकार के पास 43 विधायक मंगाल बीजेपी अध्यक शुकानता मजूंदार ने कहा टीमसी लोगों को गुमराह करने के लिए अभी वीडियो जारी करेगी शेक्षा जहां को बचाने की कोचिट भी करेगी कारतुष्टिकरण की राज़्यती कर रही है टीमसी आई अब देश की बड़ी खबर जानते हैं सिर्फ नौ सेकेड़ कर्तारपुर साहिब कोरीडोर शुल्फ पर विदेश मंत्री एस जैशंकर का बयान कहा कर्तारपुर साहिब जाने के लिए भारतियों पर लगने वाले 20 अवेरी की डॉलर शुल्फ को लेकर पाकिस्तान से बात भरेंगे महिला पहलवानों के उद्पीडन का मामला अदालत ने ब्रिजबूशन पर आरोप तै करने का दिया आदेश एक रिसलर के आरोप से ब्रिजबूशन होग किया गया बरिजबूशन शर्ण सिंग के खिलाप आरोप तै होने पर पहलवान साक्षे मलिक ने कहा ये हमारे लंब कि फैसले का स्वागत विकल्प खुले हैं इस मामले का करूगा सामना मतदाताओं को जागरो करने के लिए पटना में इंडियन वोटर क्रिकित लीक आयोजन बिहार के मुख्य निर्वाचन पदादिकारी ने कहा पतना साहिट सीज पर सबसे कम होता है मतदान लोगों को कर रहे हैं जागरों 36 गड़ के पस्तर में मुटभेड में मारे गए 12 नकसली मारे गए नकसलीों की पहचान अब तक नहीं सर्चिंग के दौरान बड़ी मात्रा में विस पोटक मिले 12 बोर की बंदू के कंट्री मेड राइफल बीजी एल लॉंचर भी बरावा उंच में सेना और एसोजी पुलिस का सर्च ऑपरिशन जिले में एफोस के काफिले पर हुआ आतंकी हमला एक जवान शहीद हुआ था राज्यों की खबरों की अपडेट ले लेते हैं नौ सिकिंग साया गोल्ड एवेन्यू में गंदा पानी पीने को लेकर साथ सो लोगों के बिमार होनी की खबर हजार के पार आकरा पहुँचा पुर्वतर दिली के जाफराबाद इलाके में पैरोल पर आये एक चौतिस साल की शक्स ने तीन लोगों की गोली बार कर हत्या कर दी इवाबले की जाच में जुटिको लेसे इलाके के सीसी टीवी चेक दिये जा रहे हैं नौ सिकेट न्यूज में जान लेते हैं बे मौसम बारिश से कहां हां कहर है दिली एंसेयर में मौसम का बदलाओ धूल भरी आंधी के साथ तेज हवाई चलने से चिल्चिलाती गर्वी से रहक मौसम बेभागने चेताब ज़ारी थी दिली में देखा तेज हवाई का उतपाद, कई जगा पेड़ गिरने से ट्राफिक बाधित का इलागों में हलकी बारिश नोड़ा में बीटी राथ तेज आंधी तुपान से कई पेड़ गिरे, कई सेक्टर्स में बिजली कटी, बिना लाइट परिशान हुए लोग, आंधी तुपान हलकी बुनाबानी से लोगों को गर्मी से रहा